मैं हूँ राम नंदन अभी सिंग्या में नगर पंचायत में चुनावों की सरगर्मी जो रोपे है और यहाँ पे कई परती निदियों के द्वारा आके नमांकन कराया गया है और हम आपको बता दे इस नमांकन में हमारे समक्ष आये हुए है निसांत कुमार जी और इनसे हम जानते है जनता के लिए क्या भी कास के कारे होगा इनका जितने के बाद क्या नम हुँ है आपका निसांत कुमार परमार अच्चा आप जिंआ कहा जाता है और सिक्षा का इतना इतना अवादी होने के बाद इतना भिशाल कनात्त होने के बाद भी आज भी वहाँ पर एक वार्फिक रूप से तंग हाल है और खासकर के महिला और खासकर के लरकी हमारे समाज की समाज की जो भी है वह थो रहाँ उतना लंबा तो मेरा सबसे पर्थम मांग होगा सिक्षा जिसके लिए डिग्री कॉलेज का और इसके लिए हम प्रोटेस्ट करेंगा जैसा कि देखा जाए सिंग्या नगर पंचायत में अभी वर्तमान में नगर पंचायत है इसमें नितिष कुमार की योधना साथ निश्चे योधना है उ तो अभी तक अधर धरातल पर लटकी हुई है इस पर आपका क्या जितने के बाद क्या उदेश साथ निश्चे योजना जो भी मानिय मुख मंत्री जी का है वो जमीनी अस्तर पे जो है सही सुचारू रूप से नहीं चल रही है जनता को उसका लाब समुचित लाब नहीं मि तो जो भी सात निश्चे योजना जो भी सरकारी योजना उसे जमीनी स cling se जुड़ के बीच जाके उसको जो है दूर करने का और जो भी सरकारी लाभ है किसी भी तरह का वह जनता को बीना पैसा और पर्रषानी को मिने यहीं मेरा वाहादा है है जैसा कि महिला ससक्तिकरन के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जैसा कि इस चुनावी महौल में कई पर्तिद्वन्दी आपके सामने आएंगे तो इसमें आपका क्या कहना रहेगा? हम किसी को भी अपना पर्तिद्वन्दी नहीं मानते हैं और हम किसी से पर्तिद्वन्दिता करने के लिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि बोला जाता है जो भारत में संविधान अधिकार देती है जो भी वेक्ति की आजादी है और समानता का अधिकार है सब को चुनाब लड़ने का, चुनाब में खरे होने का और चुनाब जीतने का अधिकार प्राप्त है तो जो भी हमारे पर्तिद्वंदी है, जो भी पर्तिद्वंदता करने के लिए उतरे हैं उनसे मेरा नीजी समंद, वेक्तिगत समंद, कल भी अच्छा था, आज भी अच्छा है और कल भी अच्छा रहेगा, जहां चुनाब लड़ने की बाचीत है जैसा कि इस पद से आप जीतने के बाद क्या करेंगे पद से जितने के बाद अभी सबसे बरी जल जमाव की समस्या है हमारे छेतर में जो अगर पानी बहुत ज्यादा मुश्लाधर पानी पड़ती है तो आधा सिंह्या डूब जाता अधा अधा अबाधी डूब जाती है सिंहिया बेनीस नजर आती है और जल निकासी की समस्या रखा गया ज़िए गजट पास होके फैनल लोटिफिकेशन होके चालू हो गया लेकिन बिगत दो बरसों से सिंहिया नगरपचाइद भवन का निरमान आज तक नहीं हुआ है जनता जो है परेसान है जो सिंग्या नगर पंचाइट ग्राम पंचाइट लोग ब्लोग से करवा लेते थे लेकिन नगर पंचाइट का कारजाले कहां है नगर पंचाइट में जो समस्या आ रही है जनता के बीच कागज पतर का या किसी भी तरह का जन समस्या आ रहा है किस पदम से कदम मिला के सबसे एक अच्छा जोहज रिस्ता बना के उसके लिए नगर पंचायत कारजाले के लिए कोशिस करना नगर पंचायत को तोरी तो बनाना क्योंकि मिर्तुई पड़मान पत्र जन्व पड़मान पत्र बहुत ही नेसेसरी और हर एक आदमी सक्चम नहीं है जोसा नगर पंचायत कारजाले में आके करबाए और नहीं सक्चम होने के कारण बहुत लोगों का काम करबर आ गया है जैसा की हम आपको बता दे यहाँ पे निसान जी के दूरा कहा गया है कि हम इस पज़ से जीतने के बाद बिकास के गती जो है सिंग्या में रफतार को तेज करेंगे विकास की गती में रफतार बढ़ाएंगे बने रहिएगा बिन पी न्यूज के साथ मैं हूं राम नंदल झाल बन्यूज के साथ मैं रफतार में राम करेंगे बन्यूज करेंगे धिन रहिए-गतां कि राम खतार बह्तार मैं हिएगा